Hello friends, welcome to study news. आज हम एक bhartiya vaigyanik शंभुनाथ डे के बारे में जानेंगे, जो कलकत्ता मेडिकल कॉलेज के पैथोलॉजी विभाग के पूर्व निदेशक और शोधकर्ता थे। इन्होंने कई दिक्कतों और मुसीबतों के बाद भी कोलकाता के बोस संस्थान में एक बेहद ज़रूरी और ख़ास मानी जाने वाली खोज की थी। संसाधनों की कमी के बावजूद भी इन्होंने हैजे के जीवाणु द्वारा पैदा किए जाने वाले टॉक्सिन के बारे में पता लगाया था। इसके बाद दुनिया भर में अनगिनत हैजे के मरीजों की जान मुंह के रास्ते पानी देकर शरीर में पानी की पर्याप्त मात्रा बरकरार रखकर बचाई गई। एक समय में महामारी मानी जाने वाली हैजा का खौफ इतना ज़्यादा था कि गांव के गांव इसकी चपेट में आकर ख़त्म हो जाते थे, लेकिन अब यह एक सामान्य बीमारी मानी जाती है। यह सब शंभूनाथ डे की खोज के कारण ही मुमकिन हो सका है। तो हम इस वीडियो में शंभूनाथ डे जी के बारे में जानेंगे। सो let us start. इनका जन्म सन 1915 में Garibati नामक गांव हुगली जिला पश्चिम बंगाल में हुआ था। इनके पिताजी का नाम DASHRATHI DE तथा इनकी माता का नाम CHATTESHWARI था। ये एक साधारण परिवार से थे। इनके पिता की मृत्यु के बाद इन्होंने परिवार की जिम्मेदारी स्वयं संभाली। इन्होंने एक दुकान पर सहायक के तौर पर काम किया और फिर बाद में अपना स्वयं का एक छोटा सा व्यापार प्रारंभ किया। इन्होंने हैजा बीमारी को समझने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और बैक्टीरिया exotoxin के कारण होने वाले रोगों के आधुनिक दृष्टिकोण में एक स्थायी मील का पत्थर स्थापित किया। अठारह सौ चौरासी में Robert Koch द्वारा Vibrio cholera की खोज की गई। उन्नीस सौ उनसठ में shambhu nath de जी ने पहली बार प्रदर्शित किया था कि हैजा के बैक्टीरिया एंटोटॉक्सिन का स्राव करते हैं। अब जानते हैं हैजा बीमारी के बारे में। हैजा बीमारी, जिसे एशियाई महामारी के रूप में भी जाना जाता है, इस बीमारी के कारण शरीर में पानी की कमी हो जाती है और खून गाढ़ा हो जाता है, जो Vibrio cholerae नामक जीवाणु के एंट्रोटॉक्सिन उत्पन्न करने वाले उपभेदों के कारण होता है। हैजा दूषित भोजन या दूषित पानी को ग्रहण करने के माध्यम से होता है। इसके सबसे गंभीर रूप में रोग के लक्षणों की शुरुआत के एक घंटे के भीतर ही एक स्वस्थ व्यक्ति का रक्तचाप घटकर निम्न रक्तचाप के स्तर तक पहुंच सकता है।
और यदि रोगी को उचित समय पर चिकित्सा प्रदान न की जाए तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। हैजा के लिए रोगियों को डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही दवाइयों का सेवन करना चाहिए। तो ये थी भारतीय वैज्ञानिक शंभूनाथ डे से जुड़ी सारी जानकारी। आई होप आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। Have a nice day.